बहुत बहुत स्वागत है मेरे इस चैनल पर। तो सर्विक्स के बारे में तो आप सभी जानते होंगे, यानी बच्चेदानी। अब ये बच्चेदानी की पोजीशन हर समय अलग अलग होती है। महिलाओं में बच्चेदानी एक ऐसा रोल निभाता है जिसमें कि महिलाओं की ज़िंदगी पूरी तरीके से टिकी होती है, यानी कि बच्चेदानी का होना यानी संतानें होनी। तो बच्चेदानी एक हेल्दी बच्चेदानी होना बहुत ज़रूरी होता है। एक हेल्दी बच्चेदानी का जो समय समय पर परिवर्तन होता है वो भी ज़रूरी होता है। यानी कि आप देखते होगे या जानते होगे या मेरे वीडियोस के माध्यम से ही कि बच्चेदानी जो है पीरियड के समय उसकी अलग जगह होती है, पोजीशन अलग होती है, प्रेगनेंसी के समय पोजीशन अलग होती है, ovulation के समय पोजीशन अलग होती है। ये जो बच्चेदानी होता है हर वक्त अलग अलग तरीके से फर्टाइल या नॉन फर्टाइल डेज़ में अपने अपने रूप बदलता है। फर्टाइल डेज़ में ये अलग तरीके का होता है, यानी कि जब फर्टाइल डेज़ हम कहते हैं ovulation, ये ovulation में काफ़ी ज़्यादा सॉफ्ट होता है, खुला हुआ होता है, फॉर्मेशन होता है, काफ़ी ज़्यादा डाइल्यूटेड होता है। डाइल्यूटेड यानी कि इसमें काफ़ी ज़्यादा हाइड्रेशन होता है उस वक्त डिस्चार्जेस के वजह से। तो ये होता है ovulation टाइम के। अब अगर ovulation नहीं होता है तो ये बंद होता है। आम दिनों में पीरियड अगर नहीं है, ovulation नहीं है तो ये बंद है और ये काफ़ी हार्ड होता है उस वक्त और ये बाकी दिनों से अलग होता है ovulation के दिनों से। तो अब ये कि जब आपकी प्रेगनेंसी कंसीव होगी तो प्रेगनेंसी में सर्विक्स का पोजीशन कैसा होगा। प्रेगनेंसी में जो सर्विक्स है वो बंद हो जाता है पूरे तरीके से, क्योंकि गर्भ में बच्चा रहता है और वो बंद रहता है बच्चे के सेफ्टी के लिए, उसको इन्फेक्शन से बचाने के लिए वो बंद होता है। और साथ ही उसकी जो पोजीशन है वो ऊपर चली जाती है, वो नीचे नहीं रहता है, सर्विक्स ऊपर चला जाता है। तो पीरियड के टाइम में ये काफ़ी लो हो जाता है, ovulation के टाइम में ये मीडियम सेक्शन में रहता है, यानी मीडियम पोजीशन में रहता है। और अगर आप प्रेगनेंसी कंसीव कर चुकी हैं तो ये काफ़ी हाई हो जाता है, ऊपर की ओर जाके स्थित हो जाता है। ये बंद होता है और इसे टच पर करना बहुत मुश्किल होता है, जल्दी ये टच भी नहीं होता, ये काफ़ी हार्ड हो जाता है उस वक्त। फिर ये धीरे धीरे तभी नीचे खिसकता है जब आपकी डिलीवरी काफ़ी पास होती है। ये धीरे धीरे खुलता है, उसके बाद ये काफ़ी थिनर और सॉफ्टर होते जाता है। जब आपकी डिलीवरी और पास होने लगती है तब ये और धीरे धीरे नीचे आता है और आपको लेबर शुरू होता है। तब डिलीवरी यानी नॉर्मल डिलीवरी होती है। नॉर्मल डिलीवरी में बच्चेदानी का रोल काफ़ी ज़्यादा इम्पॉर्टेंट होता है। जब तक वो धीरे धीरे नहीं नीचे आएगा आपकी नॉर्मल डिलीवरी नहीं होगी। तो इस तरीके से आपके पोजीशन बच्चेदानी के अलग अलग होते हैं और ये जानना आपके लिए बेहद ज़रूरी है। आई होप आपको ये वीडियो पसंद आया हो। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब और कमेंट करते जाएं। ज़रूरतमंदों के साथ शेयर ज़रूर करें। धन्यवाद।